Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं पिछले सात महीनों के जनवरी से लेकर जुलाई तक टोटल क्वेश्चन थे 5100 जो मैंने कवर किए हैं अपने वीकली वीडियोस में। उनमें से 500 बेस्ट क्वेश्चन आपको ये एक सीरीज में कवर करूंगा और चार वीडियो आएंगे, एक वीडियो में 125 क्वेश्चन होंगे, तो टोटल चार वीडियो आएंगे और 500 क्वेश्चन होंगे। ये आने वाले किसी भी exam के लिए आपके लिए एक मील का पत्थर साबित होंगे और ढंग से पढ़िए और जो भी अतिरिक्त इन्फॉर्मेशन होगी वो भी मैं देता चलूंगा। इस वीडियो का पीडीएफ भी उपलब्ध होगा हमारी वेबसाइट पर और हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं 500 बेस्ट एमसीक्यूज। अगर आप किसी भी exam की तैयारी करना चाहते हैं जैसे cgl, CLAT, ibps po clerk या upsc, तो हमारे पेनड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं। आप इस नंबर पर डायल करके अतिरिक्त जानकारी ले सकते हैं। सबसे पहला सवाल है प्रसार भारती। प्रसार भारती का नया सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? वैसे मैंने स्पेशल वीडियोस भी बनाए हैं अपॉइंटमेंट्स के, बुक्स एंड ऑथर्स के, ओबिचुअरी वगैरह के, लेकिन इनमें भी कवर करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट। तो प्रसार भारती के नए सीईओ हैं शशि शेखर वेम्पति। शशि शेखर वेम्पति। इनमें से कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना जिसने एक कैशलेस सिस्टम लगाया है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए? और हमारे जो पीडीएस मिनिस्टर हैं वो है रामविलास पासवान, लोक जनशक्ति पार्टी के। तो जो खाना है, फूड, फूड से रिलेटेड तीन मिनिस्टर आपको याद रखने हैं। एक तो हमारे जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर है हरसिमरत कौर बादल, दूसरी है हमारे कंज्यूमर अफेयर और पीडीएस के मंत्री फूड प्रोसेसिंग की हरसिमरत कौर बादल, और फूड एंड कंज्यूमर अफेयर के हैं रामविलास पासवान, वो पीडीएस के मिनिस्टर भी हैं, और एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं राधा मोहन सिंह। ये तीन मंत्री इंपॉर्टेंट हैं। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को लागू करने वाला पहला राज्य है गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। पहली बार कौन से, उस वक्त ये कोलकाता हाई कोर्ट के जज थे एक, और सुप्रीम कोर्ट ने इनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नोटिस दिया और फिर इनको हटा भी दिया गया। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है justice C S Karnan. Justice C S Karnan. Senior badminton national championship जो हुई थी इक्यासीवीं, वो किसने जीती, यानी वुमेन सिंगल चैंपियन कौन बनी, ये बताइए। ये बात हो रही है यहाँ पे बैडमिंटन की, तो बैडमिंटन का खिताब जीता ऋतुपर्णा दास ने। ऋतुपर्णा दास। बैडमिंटन के एक खिलाड़ी और बहुत न्यूज में है, मैं कई बार आपको बता चुका हूं, वर्ल्ड नंबर एट रैंकिंग है इनकी, और इनका नाम है किदम्बी श्रीकांत, जो चैन लॉन्ग और लिन डैन जैसे ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट को हरा चुके हैं। इनमें से कौन सा बुकर प्राइज विनिंग ऑथर है जिसकी किताब रिलीज हुई 2017 में, गोल्डन हाउस। गोल्डन हाउस नाम की किताब है सलमान रश्दी, जिन्होंने कई विवादास्पद किताबें भी लिखी हैं। इनकी दो किताबें और आपको याद रखनी है। एक जिसके लिए इन्हें बुकर प्राइज मिला था, इस किताब का नाम है मिडनाइट चिल्ड्रन। सलमान रश्दी की लिखी हुई किताब 1981 में आई थी और इसको बुकर ऑफ बुकर्स भी मिला था, यानी वो सारी किताबें जिनको बुकर प्राइज मिला हुआ है उनके अंदर भी बेस्ट जो किताब है वो भी अवार्ड इसे मिला था। और एक इनकी कंट्रोवर्शियल किताब है द सैटेनिक वर्सेस। इसके अलावा अरुंधति रॉय की दो बुक्स आपको याद रखनी है जो exam में आ सकती हैं। एक जिसके लिए अरुंधति को 1997 का बुकर प्राइज मिला था, the God of small things, और 20 साल के बाद उनकी किताब आई है इस साल the ministry of utmost happiness.
इनमें से कौन सी स्कीम है जो सरकार ने स्टार्ट करी है जिसमें 77 करोड़ बल्ब रिप्लेस किए जाएंगे? 2019 तक ये टारगेट है। 77 करोड़ बल्ब जो नॉर्मल बल्ब होते हैं उनको एलईडी बल्ब से रिप्लेस किया जाएगा। इस स्कीम का नाम है उजाला। उजाला और उज्ज्वल और उजाला में कंफ्यूज नहीं होना है। उज्ज्वल स्कीम ये है कि जो एलपीजी कनेक्शन दिए जाएंगे बीपीएल फैमिलीज को फ्री ऑफ कॉस्ट, ये उज्ज्वल स्कीम है। मैं बात कर रहा हूं उजाला की। और उदय जो स्कीम है ये है कि हमारी जो बिजली वितरण कंपनियां हैं उनकी जो डेट है वो डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी, तो उज्ज्वल डिस्कॉम अश्योरेंस योजना। और उड़ान स्कीम तो है उड़े देश का आम नागरिक, जिसकी पहली फ्लाइट चली शिमला से दिल्ली। तो ये आपको सारी चीज़ें याद रखनी है, उजाला, उज्ज्वल, उदय और उड़ान। और उड़ान स्कीम जो हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं वो अशोक गजपति राजू हैं। और उदय वगैरह इनके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। पहले जो मैंने आपको उजाला बताई, उजाला की फुल फॉर्म है Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. और गुजरात पहला राज्य बना था जिसने 2 करोड़ बल्ब एलईडी बांटे थे, 2 करोड़। टोटल टारगेट है हमारा 77 करोड़। और हमारे जो ऊर्जा मंत्री हैं वो है पीयूष गोयल। कोयला ऊर्जा, जैविक ऊर्जा के जो मंत्री हैं, पावर मिनिस्टर, वो हैं पीयूष गोयल। इनमें से कौन सा देश है जो नंबर 1 बन गया है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इसने सौर ऊर्जा को प्रोड्यूस किया? सौर ऊर्जा के लिए एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस दो देशों ने स्टार्ट किया था, फ्रांस और इंडिया। उस वक्त फ्रांस के राष्ट्रपति थे फ्रांसवा हॉलैंड। ये जब कॉप 21 में मिले थे तभी ये स्टार्ट किया था, और पेरिस में दिसंबर 2015 में। अब जो सोलर पावर प्रोडक्शन है सबसे ज़्यादा हो गया चाइना के अंदर। चाइना के अंदर हो गया है 77.42 गीगावाट 2016 के एंड में हो गया था। वीरप्पन, वीरप्पन को कैसे पकड़ा, कैसे मारा, इसके ऊपर एक किताब है वीरप्पन चेजिंग द ब्रिगेंड, इसमें पूरा बताया गया है। याद रखिए वीरप्पन को मारने के लिए जो ऑपरेशन किया गया था उसका नाम है ऑपरेशन ककून। तो इस किताब को किसने लिखा है? और वीरप्पन जो है कर्नाटक के जंगलों में ये छुपा रहता था। और एक बात और याद रखिए, एक कर्नाटक के मशहूर एक्टर थे राजकुमार, उसका अपहरण भी कर लिया था वीरप्पन ने। तो ये किताब लिखी है के विजय कुमार ने। भारत की क्या रैंक है इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में 45 देशों के अंदर? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आप जान समझते हैं क्या होती है, तो इसमें 45 देशों में हमारी रैंक है 43। सिर्फ दो ही देश हैं जो हमसे पीछे हैं, तो ये हैं वो दो देश, पाकिस्तान है 44वें नंबर पे और वेनेजुएला है 45वें नंबर पे। वेनेजुएला की राजधानी है काराकास, पाकिस्तान की इस्लामाबाद। और वेनेजुएला में इस वक्त क्राइसिस चल रहा है, सोशलिस्ट गवर्नमेंट थी, बुरा बुरा हाल है, राइट्स हो रहे हैं। पाकिस्तान के बारे में आप सब जानते ही हैं। और बस इसको याद रखिए, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने इसे बनाया है। ये है top 3 country, number 1 US, number 2 UK और नंबर 3 जर्मनी। यूरेनियम के रिजर्व भारत के कौन से उत्तर पूर्वी राज्य में मिले हैं? अब यहाँ पे जो यूरेनियम के रिजर्व हैं लगभग 90 लाख टन हो गए हैं, 90 लाख टन से भी ज़्यादा। तो ये यूरेनियम के नॉर्थ ईस्ट के कौन से स्टेट में मिले हैं? ये स्टेट है मेघालय। मेघालय की राजधानी है शिलोंग। और मेघालय के अंदर एक इंपॉर्टेंट जगह भी है चेरापूंजी, जहां बहुत ज़्यादा बारिश होती है और सबसे ज़्यादा बारिश आज तक रिकॉर्ड की गई है मौसिनराम में। इनमें से कौन सा उत्तर पूर्वी राज्य है भारत का जिस जो पहला राज्य बना जिसने इलेक्ट्रॉनिक कैबिनेट सोल्यूशन को इंप्लीमेंट करा, लागू करा? यह करा अरुणाचल प्रदेश ने, जहां पे पेमा खंडू की सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, और ईटानगर इसकी राजधानी है। अरुणाचल प्रदेश में एक चाइना और भारत के बीच में डिस्प्यूटेड एरिया भी है जिसे बोलते हैं तवांग।
फ्रीडम फाइटर मशहूर स्वतंत्रता सेनानी जिन्हें ताम्रपत्र भी मिला हुआ था, रचरला साम्राज्यम, ये कौन से, इनका निधन हो गया, ये कौन से राज्य से थी? तो ये थी आंध्र प्रदेश से, विशाखापट्टनम की थी, आंध्र प्रदेश इज द आंसर. इनमें से कौन सा देश है जिन्होंने हमारे जो हरित क्रांति के भारत में जनक एम एस स्वामीनाथन, हरित क्रांति के जनक है नॉर्मन बोरलॉग, नॉर्मन बोरलॉग, लेकिन भारत के अंदर एम एस स्वामीनाथन, इनको ये बहुत ही बड़ा सम्मान दिया जिसका नाम है गवर्नर जनरल्स मेडालियन, इनके एग्रीकल्चर में, कृषि में योगदान के लिए ये दिया कनाडा ने। United Nations Office on Drugs and Crime, जो ड्रग्स को, क्राइम को, जुर्म को रोकने के लिए काम करता है, उन्होंने कौन से पंजाबी फोक सिंगर को ब्लू हार्ट कैंपेन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया? ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग पे awareness फैलाने के लिए। ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है जब किसी को उसकी इच्छा के विरुद्ध उससे काम करवाया जाता है, उसको बंदी बना के, जैसे प्रोस्टिट्यूशन या बैगिंग, ये सब करवाया जाता है। ये सिंगर है सतिंदर सरताज, और ये अभी अभी न्यूज़ में आए हैं क्योंकि इनकी पिक्चर आई है जिसका नाम है द ब्लैक प्रिंस, जिसमें इन्होंने महाराजा दलीप सिंह की भूमिका निभाई है, the last king of Punjab, Punjab के आखिरी राजा कहते हैं इन्हें, महाराजा दलीप सिंह। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं कवि राज। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं आपको। और ये पहले पगड़ी वाले सिख बने जिन्होंने कांस फिल्म फेस्टिवल में रेड कारपेट पे जिन्होंने वॉक किया, और ये सत्तरवां कांस फिल्म फेस्टिवल था। कांस फिल्म फेस्टिवल है फ्रांस का, इसे हम वैसे कहते हैं पाम डोर। सरकार ने अभी अभी ये कह दिया है कि आप अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करोगे। एक जुलाई से करना था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था आठ जून को कि ये करना पड़ेगा। तो कौन से ऐसे राज्य हैं जिनमें ये एग्जेम्प्ट कर दिया गया, यानी जिन पे ये लागू नहीं होता, ये जो एक्ट है ये लागू नहीं होता असम पे, मेघालय पे और जम्मू कश्मीर पे। सो आंसर है ऑल ऑफ द अबव. इससे पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एलपीजी को भी लिंक करना है आधार से, वो भी इन राज्यों पे लागू नहीं होता, असम, मेघालय और जम्मू और कश्मीर। दुनिया की पहली Braille atlas visually impaired persons के लिए लॉन्च करी है, कौन से देश ने लॉन्च करी है? इंडिया ने लॉन्च करी है। ब्रेल भाषा होती है, लुई ब्रेल जो खुद दृष्टिहीन थे उन्होंने बनाई थी ब्रेल। और इसमें कुछ चीज़ें याद रखिए, ये जो ये सज्जन है ये है हमारे minister for earth science, science and technology, और पर्यावरण मंत्री भी अभी यही हैं, इनका नाम है डॉक्टर हर्षवर्धन। मिशन 11 मिलियन ये कौन से खेल को प्रमोट करने के लिए करा गया है? एक करोड़ दस लाख बच्चे भारत में हैं जिनको ये खेल सिखाया जाएगा, इसके बारे में जागरूकता फैलाई जाएगी। तो ये खेल है फुटबॉल, मिशन 11 मिलियन। और इसमें मिशन 11 मिलियन में हमारा जो पार्टनर है वो है एडिडास। एडिडास जो मशहूर फुटबॉल मैनु, ये जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो खेलों के जो उपकरण बनाती है, चाहे फुटबॉल हो, चाहे जर्सी हो, कपड़े हो, एडिडास। एडिडास की फुल फॉर्म होती है all day I dream about sports, यानी पूरे दिन मैं सिर्फ स्पोर्ट्स के बारे में सोचता रहता हूं, all day I dream about sports. इनमें से कौन सा केरल का प्रोडक्ट है जिसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिल गया है और अब ये लीगल राइट्स के द्वारा प्रोटेक्टेड है, यानी ये एक, अब इसको कोई फर्जी नहीं बेच सकता, वो कानूनी जुर्म माना जाएगा। ये है नीलंबुर का लकड़ी, नीलंबुर टीक जिसे कहते हैं। और दार्जिलिंग की चाय ये पहला प्रोडक्ट था भारत का जिसको ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग मिला था, दार्जिलिंग की चाय।
ब्रिक्स समिट ये इस बार हो रही है चाइना में, अभी होने वाली है ये सितंबर 2017 में, और अभी अगले ही हफ्ते होगी ब्रिक्स एनएसए मीटिंग, यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मिलेंगे। अजीत डोभाल जा रहे हैं हमारे यहाँ से, जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, और देखना पड़ेगा कि डोकलम का जो इशू है वो सॉल्व होता है कि नहीं होता। खैर, ब्रिक्स समिट इस बार चाइना में हो रही है, जियामेन में। इसका थीम इस बार क्या है? इस बार इसका थीम है BRICS stronger partnership for a brighter future. FIFA under 17 world cup आप जानते हैं भारत में होगा, बहुत सारी जगह पे होगा, और इसका फाइनल खेला जाएगा कहां पे? सॉल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता के अंदर। इस बार इसका मैस्कॉट कौन है? ये है इसका मैस्कॉट, ये तेंदुआ है। तेंदुआ मतलब क्या होता है? लेपर्ड। लेपर्ड क्या नाम है इसका? इसका नाम है खेलेओ। ये मैस्कॉट होता है कोई जानवर जो उस जगह की संस्कृति के बारे में बताता है। तो जैसे मैंने बताया ये एक तेंदुआ है। पिछली बार का जो चैंपियन है नाइजीरिया, ये 2015 का चैंपियन है, ये इस बार क्वालिफाई नहीं कर पाया, तो ये भी याद रखिए। नोबेल जीता इन्होंने एमआरआई, आपने एमआरआई स्कैन सुना होगा, सीटी स्कैन, एमआरआई स्कैन वगैरह। तो सीटी स्कैन और एमआरआई में ये फर्क होता है, सीटी स्कैन 2D images देता है, एमआरआई स्कैन 3D इमेज देता है आपकी। तो एमआरआई स्कैन किसने बनाया था? इनको नोबेल प्राइज भी मिला था, इनका निधन हो गया, तो इनका नाम है पीटर मैंसफील्ड। और कौन से देश के हैं ये? ये इंग्लैंड के हैं, ब्रिटिश हैं ये। तो सर पीटर मैंसफील्ड ये इंग्लिश फिजिसिस्ट हैं, इन्हें मिला नोबेल प्राइज 2003 में मिला था, ये भी याद रख सकते हैं आप। और नोबेल प्राइज कौन सा देश देता है? देखिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजियोलॉजी, मेडिसिन और लिटरेचर के लिए देता है स्वीडन, और पीस के लिए देता है नॉर्वे। हमारे जो ऊर्जा मंत्री हैं, पावर मिनिस्टर जो है पीयूष गोयल, उन्होंने कौन सा पोर्टल और मोबाइल ऐप लॉन्च करा है जिससे हम हमारा जो माइनिंग सेक्टर है उसमें पारदर्शिता लाने के लिए और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, इसका इन्होंने नाम रखा है ताम्र। ताम्र की फुल फॉर्म भी है ये रही, transparency, auction monitoring and resource augmentation, यानी कि पारदर्शिता लाएंगे और नीलामी जो होगी उसको हम मॉनिटर करेंगे और हमारे संसाधनों को बढ़ाएंगे। ताम्र। इनमें से पहले भारतीय बैट्समैन कौन बने जिन्होंने 4 Test Series में लगातार, मतलब एक सीरीज में 200 मारे, यानी 4 Test Series में लगातार 200 रन करने वाले ये पहले भारतीय बैट्समैन बने, और इनका नाम है विराट कोहली। इनको विराट कोहली को वैसे कैप्टन ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला था, याद रखिए, कैप्टन ऑफ द ईयर इन्हें दिया था ESPN Cricinfo ने। अभी भारत में एक कॉन्क्लेव हुई थी नेशनल वुमेन्स पार्लियामेंट, इसके अंदर बहुत सारी महिलाओं ने हिस्सा लिया, बच्चियों ने हिस्सा लिया, स्कूल के स्टूडेंट्स ने हिस्सा लिया, 40 से ज़्यादा इसमें एमपी थी। तो ये कहाँ पे हुई थी? This is a very important question. ये हुई थी आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के बारे में आप जानते ही हैं, ई नरसिम्हा है यहाँ के गवर्नर और चंद्रबाबू नायडू है यहाँ के मुख्यमंत्री। वैसे ई नरसिम्हा तेलंगाना के गवर्नर भी हैं। इसकी राजधानी अमरावती है। 2017 का जो मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस हुआ था, ये सबसे बड़ा इवेंट होता है मोबाइल के बिजनेस में। तो GSMA मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस कहाँ पे हुआ था? तो ये बार्सिलोना में हुआ, और बार्सिलोना कहाँ है? स्पेन में।
प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना, ये जो स्कीम है ये कौन सा मंत्रालय चला रहा है? ये काफी न्यूज में रही इस साल। जन औषधि स्टोर खोले गए, बहुत सारे सस्ती दवाइयां मिलती हैं इसके अंदर, जो जेनरिक मेडिसिन वगैरह हैं बहुत सस्ती मिलती हैं। कौन सी मिनिस्ट्री चला रही है इसे? याद रखिए, इसमें आप ये कंफ्यूज हो जाएंगे, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ नहीं चला रहा है इसे, इसे चला रहा है ministry of chemical and fertiliser. हमारे मंत्री कौन है केमिकल फर्टिलाइजर के? Anant Kumar, parliamentary affair minister भी हैं ये। तो प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना, इसको आप अमृत स्कीम से कंफ्यूज मत करिए। अमृत स्कीम में भी सस्ती दवाइयां मिलती हैं, अमृत स्टोर खोले जाते हैं फार्मेसी के, लेकिन अमृत स्कीम को चलाता है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। और पहला अमृत स्टोर खोला गया एम्स नई दिल्ली के अंदर। और जो एम्स नई दिल्ली है इसे कायाकल्प अवार्ड भी मिला था इस साल, यह भी याद रखिए। Affordable medicine and reliable implant for treatment, नाम है अमृत। और एक स्कीम और है मिलती जुलती, अमृत। अमृत क्या है? अमृत ये है Atal mission for rejuvenation urban transformation, Atal Bihari Vajpayee ji के नाम पे इसका नाम रखा था। अटल पेंशन योजना का नाम भी अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे रखा था। तो अमृत का ये है कि हमारे जो शहर हैं उनको हमें ट्रांसफॉर्म करना है, उनका हमें उनका नवीनीकरण करना है, और इसे चलाती है मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट। अब मैं आपसे पूछूं हमारे अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर कौन है, आप बोलेंगे वेंकैया नायडू। जी नहीं, नहीं है। वेंकैया नायडू ने इस्तीफा दे दिया है क्योंकि ये वाइस प्रेसिडेंट बनना चाहते हैं, उपराष्ट्रपति भारत के बनना चाहते हैं। तो अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट किसके पास गया है? नरेंद्र सिंह तोमर के पास चला गया है, जो हमारे रूरल डेवलपमेंट मंत्री हैं। और इनके पास एक डिपार्टमेंट और था, इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी तो वेंकैया नायडू थे, तो ये चला गया है स्मृति ईरानी के पास, जो टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं। कौन सा ब्रांड है जिसकी, जिसने पहला भारत का metal three D printer printing provider Intech DLMS के द्वारा बनाया गया, जिसमें indigenously developed jet engine series बनाई जाएंगी? मैं क्वेश्चन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूं। बेसिकली ये है कि डीएमएलएस नाम की एक कंपनी है, ठीक है, इन्होंने एक ये बेसिकली थ्री डी प्रिंटिंग करती है ये कंपनी। अब इन्होंने एक जेट इंजन सीरीज निकाली है, ये अपनी भारत की खुद की है, पहली इतिहास में भारत के। इसका इन्होंने नाम क्या रखा है बस ये बता दीजिए। तो नाम यहाँ पे है ही, ये है पोयर जेट्स। सेबी के नए चेयरमैन, ये क्वेश्चन बड़ा आसान है, इनको एक्सटेंशन भी दी गई है बाय द वे, इनका नाम है अजय त्यागी। तो ये अब क्वेश्चन बड़ा साधारण सा है। SEBI security and exchange board of India capital market regulator है, हेडक्वार्टर्ड इन मुंबई। अब इनमें से कौन सा राज्य है जहां पे जो मूगा सिल्क है उसे बढ़ाने के लिए एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई जाएगी? इसमें मूगा, मूगा सिल्क जो होता है, सेरिकल्चर बोलते हैं इसे। जब हम रेशमी कीड़ों का उत्पादन करते हैं, उनको पालते हैं, उसको बोलते हैं सेरिकल्चर। तो मूगा बहुत पॉपुलर है यहाँ का, बहुत ज़्यादा कॉस्टली है ये मूगा। मूगा, एरी, ये कई तरह के सिल्क होते हैं यहाँ पे। ये है असम। अब देखिए, ये सीजी या कोई भी exam की तैयारी कर रहे हो आप, जैसे cgl या कोई भी exam की, तो उसमें आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पता होनी चाहिए। तो आपके एकदम टिप्स पे होनी चाहिए। मैं असम बोलूँ तो तुरंत निकलना चाहिए। यहाँ पे काजीरंगा है जहाँ पे एक सिंह का गैंडा रखा जाता है, मनास है, एक और है ओरांग, ओरांग है, सोनाई रुपई है, तो और भी है। तो ये तो मेन है, जैसे मानास, ये तो खैर याद ही रहती है, मानास, काजीरंगा और ओरांग और सोनाई रुपई। इसके अलावा कुछ और भी इंपॉर्टेंट है, तो ये एकदम टिप्स पे होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर बोलूँ एकदम से निकलना चाहिए, हेमिस। जम्मू कश्मीर में और क्या है, जम्मू कश्मीर में एक भारत के बर्डमैन थे सलीम अली, उनके नाम पे सलीम अली नेशनल पार्क है यहाँ पे। लेकिन सलीम अली जो बर्ड सेंचुरी है वो गोवा में है। दोनों का नाम सलीम अली है, नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में है और जो ये बर्ड सेंचुरी है ये गोवा में है। आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में आप चेक कर सकते हैं कौन सी है। बंगाल में दो याद रखिए, बंगाल में मेन तो है बक्सा जो रिजर्व है वो बंगाल में है, और तो बस बक्सा ही याद रखिए। बाकी इसके अलावा और भी हैं इंपॉर्टेंट। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, मध्य प्रदेश के बहुत ज़्यादा exam में पूछे जाते हैं wild life sanctuary national park. तो जैसे जैसे मुझे याद आएंगे मैं बताता चलूंगा। कौन सा भारत का एयरपोर्ट है जिसे CAPA chairman order of merit for environment sustainability मिला है, यानी एनवायरमेंट को इसने बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाया। इसको बोलते हैं GMR Hyderabad international airport limited, यानी GHIAL। जो राजीव गांधी एयरपोर्ट है वो हैदराबाद का एयरपोर्ट है, इसे मिला CAPA chairman order of merit for environment sustainability. एक बात और याद रखिए, भारत का पहला एयरपोर्ट जो कार्बन न्यूट्रल है वो कौन सा है? Indira Gandhi international airport, Bharat का ही नहीं पूरे एशिया पैसिफिक का। और भारत का दूसरा एयरपोर्ट कौन सा है carbon neutral? Again Rajiv Gandhi airport. और अभी अभी एक एयरपोर्ट है जिसे कस्टमर सेटिस्फैक्शन में नंबर वन अवार्ड मिला है, वो है स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट जो रायपुर के अंदर है। भारत ने टेस्ट फायर किया अपना advance air defence interceptor missile. ये क्या होता है? अगर कोई देश हमारे ऊपर मिसाइल मारेगा तो हवा हवा में इसको हम खत्म कर देंगे। तो ये पाकिस्तान के ऊपर हमने दिमाग में रख के किया था, क्योंकि बैलिस्टिक मिसाइल अगर वो हमारे ऊपर मारेगा तो फिर हमारे पास अब इंटरसेप्टर मिसाइल है जो उसे बीच में ही हवा हवा में खत्म कर देगी। अभी हमारे पास आयरन डोम नहीं है जिससे हम बच सकें, लेकिन फिर भी ये भी काफ़ी काम करेगी। इसका नाम है अश्विन। दो तरह के हमारे पास डिफेंस है, एक तो है पीएडी जिसे बोलते हैं पृथ्वी एयर डिफेंस, ये पुराना हो गया है। अब नई टेक्नोलॉजी है एएडी यानी कि अश्विन। और हमारी नो फर्स्ट यूज है, यानी हम पहले किसी पे न्यूक्लियर बम हम नहीं मारेंगे, लेकिन अगर कोई दूसरा पहले हम पे न्यूक्लियर बम मारेगा तो फिर वो भी आ, वो भी जान से जाएगा। खैर, मशहूर सैंड आर्टिस्ट कौन है? इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। ये देखिए, ये इन्होंने बना दिया, ये इन्हें गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिल रहा है। दुनिया का सबसे ऊंचा मिट्टी का इन्होंने पुतला बनाया, 48 फीट 8 इंच का। इनका क्या नाम है? इनका नाम है सुदर्शन पटनायक। ये जनरली पूरी उड़ीसा की बीचेस पे ये बनाते हैं अपना सैंड कैसल वगैरह। कोलकाता की जो ये आपने देखी होगी एम्बेसडर कार होती थी पहले, ये एम्बेसडर कार बिक गई सिर्फ 80 करोड़ रुपए में। कौन सी कंपनी ने खरीदा इसे? इसे खरीदा प्योजियोट ने। ये वेरी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेनॉल्ट ये फ्रांस की कंपनी है, ये भी याद रखिए। गाड़ियां वगैरह आती हैं इसकी। एयरबस ये क्या बनाती है? एयरक्राफ्ट वगैरह बनाती है, ये भी फ्रांस की कंपनी है। डसॉल्ट भी फ्रांस की कंपनी है। डसॉल्ट न्यूज में इसलिए आई थी, हमने इसे रफाल खरीदे, छत्तीस रफाल डसॉल्ट। एक बात और, हमारे जो अभी ये हैं एयर चीफ हैं धनोआ, ये अभी फ्रांस जा रहे हैं, ये भी याद रखिए। मशहूर थिंकर विचारक, ये कॉमेडी भी काफी करते थे, इनको बोलते थे अक्खड़ बनारसी। तो अक्खड़ बनारसी जो हैं ये आ, ये हास्य रस के कवि थे। इनका असली नाम क्या था अक्खड़ बनारसी का? ये उन्होंने जब ये एक्सपायर हुए तो खुद प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट किया था कि वो काफी दुख हुआ उन्हें इनके एक्सपायर होने से। इनका नाम है पंडित धर्मशील चतुर्वेदी जी।
टी ट्वेंटी का जो ब्लाइंड वर्ल्ड कप हुआ था, दृष्टिहीनों के लिए जो हुआ था, विजुअली इंपेयर्ड जो क्रिकेटर होते हैं उनके लिए, तो वो उसमें भारत ने जीत लिया और हराया पाकिस्तान को। तो मैन ऑफ द मैच कौन था फाइनल में? फाइनल में मैन ऑफ द मैच था प्रकाश जयरमैया। और मैन ऑफ द सीरीज कौन था? मैन ऑफ द सीरीज था सुरंगा संपत, ये श्रीलंका के दृष्टिहीन खिलाड़ी हैं। और ब्रांड एम्बेसडर कौन था? राहुल द्रविड़, जो इस बार दृष्टिहीनों का वर्ल्ड कप हुआ था 2017 का, ये चौथा वर्ल्ड कप था ऐसा, इसके राहुल द्रविड़ थे। अगले साल जो होगा वो यूएई और पाकिस्तान मिलकर होस्ट करेंगे और उसके लिए शाहिद अफरीदी बने हैं ब्रांड एम्बेसडर 2018 वाले के लिए। ये पांचवा होगा जिसमें शाहिद अफरीदी होंगे ब्रांड एम्बेसडर। और अपने पैंतालीसवां टेस्ट मैच इन्होंने खेला, उसमें मुशफिकर रहीम का विकेट लिया। तो रविचंद्रन अश्विन जो हैं ये सबसे तेज टेस्ट मैचेस में विकेट लेने वाले कौन से नंबर के ये वो बने, मतलब कितनी विकेट इन्होंने ली फास्टेस्ट, तो 250 विकेट लिए हैं। एक और चीज, इन्होंने कपिल देव का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया एक सीजन के अंदर सबसे ज्यादा विकेट लेने का। और जो इन्होंने ये 250 सबसे ज्यादा विकेट लिए, इससे पहले रिकॉर्ड था डेनिस लिली का। ये जो लिली थे ये ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर थे। कपिल देव ने तिरसठ विकेट लिए थे, फिर ये रिकॉर्ड भी अश्विन ने तोड़ दिया एक सीजन के अंदर सबसे ज्यादा टेस्ट मैचेस में विकेट लेने का। इनमें से कौन सा रिसर्च और सर्वे क्लास वेसल है जो भारत का पहला जहाज बना जिसमें हमने सोलर पावर से उसे उस पर लाइटिंग की, मतलब सोलर पावर युक्त बनाया, कौन सा है ये जहाज हमारा? इस जहाज का नाम है आईएनएस सर्वेक्षक। और हमारे नेवी के चीफ कौन है? Sunil Lanba. World radio day ये तेरह फरवरी को मनाते हैं, तो ये भी एक क्वेश्चन है कि भाई वर्ल्ड रेडियो डे कब आता है, वर्ल्ड रेडियो डे कब आता है? तेरह फरवरी को। इस बार इसका थीम क्या था? थीम था रेडियो इज यू. इनमें से कौन सा खेल है जिसे कर्नाटक ने क्रुएल्टी टू एनिमल्स से बाहर कर दिया, यानी कि ये खेलना चाहते हैं, क्रूअल नहीं माना जाएगा। ये खेल है कंबला, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें रेस होती है और कंबला के अंदर एक और खेल याद रखिए जलीकट्टू, जलीकट्टू तमिलनाडु का खेल है, उसको उनको भी उन्होंने क्रुएल्टी से बाहर कर दिया था। बारहवीं फेडरल प्रेसिडेंट ऑफ जर्मनी कौन बने? जर्मनी के जो पूर्व प्रेसिडेंट थे जोहम गुक, इन्हें हटा के अब नए कौन बने हैं? नए बने हैं फ्रैंक वॉल्टर स्टाइनमियर। लेकिन जर्मनी में प्रेसिडेंट के पास कोई ताकत नहीं होती, वहां पे ताकत किसके पास होती है? चांसलर, यानी एंजेला मर्कल। इनमें से कौन सा राज्य है जहां पे भारत का पहला तैरता हुआ स्कूल बना है? ये ड्रॉप आउट्स के लिए बना है, ये स्कूल तैर रहा है, पानी के ऊपर तैर रहा है। कहां पे बना है ये? ये बना है मणिपुर के अंदर। ये काफी अच्छा सवाल है, मणिपुर के अंदर ये बना है। मणिपुर की राजधानी क्या है? Imphal. ASSOCHAM, association of chambers of commerce and industry के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? ये एसोचैम, फिक्की, इन सबके बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए आपके। इसका इनका नाम है संदीप जजोदिया। भारत का पहला कैशलेस टाउनशिप, ये इसमें दस हज़ार की पॉपुलेशन है, लगभग पाँच हज़ार परमानेंट रेजिडेंट है इसके और दस हज़ार की फ्लोटिंग पॉपुलेशन है। तो ये कैशलेस टाउनशिप है भारत का पहला, ये कहाँ पे बना? तो इसका नाम है जी एन एफ सी और ये एन से नर्मदा, नर्मदा नदी कहाँ जाती है? भारूच के अंदर। तो आंसर है भारूच, गुजरात में। इसका नाम भी मैंने लिख दिया है, Gujarat Narmada valley fertiliser G N F C. और मणिपुर का करांग, ये भारत का पहला कैशलेस आइलैंड बना। धसई, ये भारत का, भारत का नहीं महाराष्ट्र का पहला ये कैशलेस गांव था। और इब्राहिमपुरा पूरे साउथ इंडिया का पहला था। अगर पूरे भारत का कहूं तो डिजिटल भी और कैशलेस भी उस वो है अकोडरा, साबरकंठ, गुजरात में।
कुश भगत का संबंध कौन से खेल से है? कुश भगत का संबंध है शतरंज से, शतरंज के खिलाड़ी हैं ये। इस वक्त शतरंज के जो चेस चैंपियन है वो है मैग्नस कार्लसन, दुनिया के, नॉर्वे के हैं ये। कुश भगत क्यों जिक्र हुआ इनका? तीन गोल्ड मेडल जीत लिए इन्होंने, सारे गोल्ड मेडल अकेले ये ले आए, सात साल का बच्चा है सिर्फ, और इसलिए इनको कैंडिडेट मास्टर का टाइटल भी मिला। सचिन तेंदुलकर ने कौन सा गांव गोद लिया है संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत? पहले इन्होंने लिया था पुत्तम राजू कंद्रिगा और इसको पूरा तब्दील कर दिया, आंध्र प्रदेश का लिया था। अभी जो नया गांव इन्होंने गोद लिया है वो है दोंजा। दोंजा कहाँ पे है? दोंजा है उस्मानाबाद में। उस्मानाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो याद रखिए ये कि मैंने लिखा भी हुआ है यहाँ पे, दोंजा उस्मानाबाद में, महाराष्ट्र में। और जो नरेंद्र मोदी हैं इन्होंने कई गाँव गोद ले रखे हैं, तीन ले रखे हैं। अरुण जेटली ने अभी चार गांव गोद लिए, लेकिन अगर अरुण जेटली का नहीं पूछेंगे आपसे, सिर्फ मोदी का पूछेंगे। तो इन्होंने अभी अभी लिया है का क्राहिया, ये वाराणसी के अंदर गांव है। इससे पहले भी वाराणसी के हैं जयापुर और नागपुर। इनमें से भारत के पहले भारत के पहले फार्मूला वन ड्राइवर कौन ने जिन्होंने कोई भी ग्रां प्री जीती, और इन्होंने कौन सी जीती? न्यूजीलैंड ग्रां प्री। तो इनका नाम है Jehan Daruvala. UNESCO heritage national park कौन सा है जहां पे यूनेस्को ने दो दिवसीय नेचर फेस्ट ऑर्गेनाइज किया था? क्या नाम है इसका? इसका नाम है great Himalayan national park, great Himalayan national park. और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है हिमाचल प्रदेश के अंदर। एक और है वैली ऑफ फ्लावर, ये है उत्तराखंड में है। इसके अलावा उत्तराखंड में एक दो और बता देता हूँ। उत्तराखंड में है जिम कॉर्बेट, यस, और राजा जी है, और एक और है गोविंद पशु विहार। ये सब कहाँ के हैं? उत्तराखंड के हैं। काजीरंगा आपको पता ही है, चंदौली ये बड़ा आसान है, महाराष्ट्र में है ये। मानस असम में मैं बता चुका हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहली महिला राजदूत डिप्लोमेट कौन है? राजदूत नहीं है, डिप्लोमेट है, अफसरशाही में है ये। फॉरेन सेक्रेटरी बनी है पाकिस्तान की पहली महिला, ये उनतीसवीं फॉरेन सेक्रेटरी बनी है वहाँ की। तो इनका नाम क्या है? ये मैंने अपॉइंटमेंट्स में भी कवर किया था। इनका इनका नाम है तहमीना जंजुआ। पहले क्रिकेटर कौन है भारत के जिन्होंने एक ओवरसीज फ्रेंचाइज बेस्ड लीग के लिए साइन किया है? जैसे भारत में आईपीएल होता है वैसे वहां भी ट्वेंटी लीग होती है, टी ट्वेंटी। तो इन्होंने हांगकांग लीग के लिए साइन अप किया, इनका नाम है Yusuf Pathan. Best supporting actor का अवार्ड किन्हें मिला सत्तरवें बाफ्ता के लिए? आपने इन्हें स्लमडॉग मिलियनेयर पिक्चर में भी देखा होगा। इनका नाम है देव पटेल, और इन्हें कौन सी फिल्म के लिए मिला? लायन। बाफ्टा कहाँ का है? ब्रिटिश, ब्रिटिश फिल्म फेस्टिवल है ये। तो ब्रिटिश फिल्म फेस्टिवल में जो मेन है वो ये है। बेस्ट एक्टर मिला कैसे एफ्लेक को, मैनचेस्टर बाय द सी, और इन्हें ही बेस्ट एक्टर का ऑस्कर भी मिला है, तो ये काम आसान हो गया। बेस्ट डायरेक्टर है लाला लैंड के डेमियन शेजेल, बेस्ट एक्ट्रेस है एमा स्टोन लाला लैंड के लिए, और बेस्ट फिल्म है लाला लैंड। याद रखिए बेस्ट फिल्म ऑस्कर में लाला लैंड नहीं है, ऑस्कर में मिला मूनलाइट को, तो ये दोनों में थोड़ा सा एक अलग है। भारत के कौन से तबला वादक हैं जिन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीत लिया? फिफ्टी नाइन्थ ग्रैमी में इन्हें ट्रॉफी मिली, ग्रैमी अवार्ड म्यूजिक के लिए सबसे ऊंचे अवार्ड होते हैं पूरी दुनिया में, और बहुत कम लोग हैं भारत की तरफ से जिन्होंने ग्रैमी जीता हुआ है, जैसे पंडित रविशंकर जी ने जीता हुआ है, जाकिर हुसैन ने जीता हुआ है। पंडित रविशंकर जी सितार बजाते थे, जाकिर हुसैन जी जो हैं ये तबला बजाते हैं, और विश्व मोहन भट्ट, इनकी अपनी एक वो है मोहन वीणा, तो इनका क्या नाम है? इनका नाम है संदीप दास। तो ये याद रखिए, very important question. ISRO, ISRO ने कितने सैटेलाइट दागे अब तक? तो ये बड़ा आसान सवाल हो गया, एक सौ चार दागे, और एक सौ चार P S L V thirty nine, P S L V thirty seven, C thirty seven, उसका थर्टी नाइन्थ फ्लाइट था। तो कंफ्यूज नहीं होना है, मैं रिपीट करता हूँ। P S L V thirty seven था, लेकिन उसका जो फ्लाइट था वो थर्टी नाइन था, सी थर्टी सेवन नाम था इसका। एक सौ चार में से कितने, सबसे ज़्यादा किसके थे? नाइन्टी सिक्स सैटेलाइट जो थे वो अमेरिका के थे, और बाकी और भी देशों के थे, इसराइल वगैरह के थे, स्विट्जरलैंड, नेदरलैंड, कजाकिस्तान वगैरह के थे, लेकिन नाइन्टी सिक्स अमेरिका के थे इसमें से। तो एक सौ चार आंसर है इसका। इसरो के जो हेडक्वार्टर वो है बेंगलुरु में। तो यहाँ पे यही सब लिखा है जो मैंने बोला है। खैर, जो यूएन पीस कीपिंग ऑपरेशंस हैं उसका हेड कौन बना है, तो ये चार हेड आपको याद रखने हैं, सबसे इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ लिख दिए हैं चारों। तो ये किस किस के हैं? एंथोनी लेक हैं यूनिसेफ के, ठीक है, यूनिसेफ के हेड कौन है? एंथोनी लेक। जॉन पियर लैक्रोआ ये है पीस कीपिंग ऑपरेशन के, तो आंसर इसी का यही है। फिलिपो ग्रैंडी है United Nation High Commissioner for Refugee UNHCR, और टेड्रोस अधानोम है WHO, Margaret चैन के बाद जो बने थे। टेड्रोस अधानोम की नेशनलिटी इथोपिया है। पब्लिकेशन डिवीजन जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के अंडर है, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग किसके अंडर आ गई है अब? स्मृति ईरानी के अंडर आ गई है। तो इन्होंने एक ट्रस्ट के साथ टाई अप किया है। ये ट्रस्ट महात्मा गांधी जी ने सेटअप किया था, और इसमें ये किताबें छापेंगे, कॉमिक्स वगैरह छापेंगे, जिसमें हमारे जो फ्रीडम स्ट्रगल के जो हीरोज़ हैं उन, उनको दर्शाया जाएगा। तो इसका नाम क्या है ट्रस्ट का, जो महात्मा गांधी जी ने जिसका खोज किया था, ये है सस्ता साहित्य मंडल। इनमें से कौन से हॉकी खिलाड़ी हैं जो साल के जिन जिन्हें इस साल ऑनररी डॉक्टरेट की डिग्री दी है? ऑनररी डॉक्टर मतलब डॉक्टर लगा सकते हैं नाम के आगे, और देशभगत यूनिवर्सिटी पंजाब ने इन्हें दी है। और ये बहुत मशहूर ड्रैग फ्लिकर थे एक वक्त, यानी पेनल्टी कॉर्नर बहुत अच्छा लेते थे। इनका नाम है संदीप सिंह, संदीप सिंह। और पहला भारत का खुद का हमारा बनाया हुआ एयरबोर्न अर्ली वार्निंग और कंट्रोल सिस्टम कौन सा है, ये नजर रखिएगा, डीआरडीओ ने बनाया है ये, और एयरफोर्स में इंडक्ट भी हो गया है। इसका नाम है नेत्रा। अगला सवाल है, अभी अभी एक मटेरियल बनाया है कार्नेगी मेलोन यूनिवर्सिटी अमेरिका के वैज्ञानिकों ने। ये रबड़ की तरह है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेचेबल मटेरियल है ये, थर्मली कंडक्टिव है। लेकिन थर्मली कंडक्टिव मतलब ये होता है जो रबड़ होता है उसमें से हीट पास नहीं हो सकती, इसमें से हो सकती है। इसका नाम इन्होंने क्या रखा है? इसका नाम रखा है थबर। ये ये थबर है। कौन सी यूनिवर्सिटी ने बनाया है? कार्नेगी मेलोन। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक प्रिजन प्रोजेक्ट बनाया है, जिससे जो जेल के कैदी हैं उनका जो भी रिकॉर्ड है, फाइलें, वो सब डिजिटल बना दी जाएंगी। ये करा जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर के एन एन वोहरा हैं गवर्नर। एशिया पैसिफिक का सबसे बड़ा मिलिट्री एक्सरसाइज हुआ थाईलैंड के अंदर, जिसमें तीस देशों ने हिस्सा लिया। क्या नाम है इसका? इसका नाम है कोबरा गोल्ड। वरुण जो है ये हम किसके साथ करते हैं? फ्रांस के साथ। युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ, हैंड इन हैंड करते हैं हम चाइना के साथ। इनमें से कौन से ओलंपिक के धावक हैं जिन्हें स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर, साल का सबसे श्रेष्ठ स्पोर्ट्समैन का अवार्ड दिया, लॉरियाज वर्ल्ड अवार्ड, जो ऑस्कर ऑफ स्पोर्ट्स जिन्हें बोलते हैं, मोनाको के अंदर हुए थे। इनका नाम है उसैन बोल्ट। तीन ओलंपिक खेलों में लगातार तीन गोल्ड मेडल जीते, तो टोटल नौ गोल्ड मेडल इन्होंने जीते हुए हैं, हंड्रेड मीटर में, दो सौ मीटर में और four into hundred metre relay के अंदर।
पश्चिम बंगाल का 21वां डिस्ट्रिक्ट कौन सा बना है? ये कई सारे नए डिस्ट्रिक्ट बने हैं, 21, 22 और 23। 21वां पूछा है आपसे, जो पूछा उसी हिसाब से आंसर करो। 21वां है कलिम्पोंग, ये बड़ा खूबसूरत हिल स्टेशन है कलिम्पोंग। 22वां है झारग्राम और 23वां है वेस्ट बर्धमान। इनमें से कौन सा देश है जिसने दुनिया का सबसे बड़ा एम्फीबियन एयरक्राफ्ट, एम्फीबियन मतलब ये होता है उड़ भी सकता है और पानी में भी चल सकता है, जहाज का काम भी कर सकता है, उसको बोलते हैं एम्फीबियन एयरक्राफ्ट। इसका नाम है ए जी सिक्स हंड्रेड। ये कौन से देश ने कराया सक्सेसफुली कंप्लीट इसके टेस्ट? ये है चाइना का, चाइना का है ये, इसका नाम है ए जी सिक्स हंड्रेड। और चाइना का एक रॉकेट भी पूछते हैं exam में जिसका नाम है लॉन्ग मार्च। एक और रॉकेट exam में पूछ रहे हैं जो अमेरिका की एलोन मस्क वाली जो कंपनी है, क्या नाम था उसका, एलोन मस्क की, खैर उसका रॉकेट है फैल्कन नाइन, फैल्कन नाइन। तो याद रखिए एलोन मस्क की जो कंपनी है, अभी थोड़ा नाम दिमाग से निकल रहा है, लेकिन उसका फैल्कन नाइन रॉकेट है। कंपनी का नाम याद आ गया, स्पेस एक्स है। खैर आगे बढ़ते हैं। अभी जो हमारे फूड सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, यानी हमारे यहाँ खाद्यान्नों की कमी हो रही है, तो उसके लिए जो कौन सा राज्य है जिन्होंने जो ये लगा रहे हैं food legume research platform. Legume होते हैं जैसे हमारी दाल वगैरह जो होती है, पल्सेस वगैरह, इनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन कैपेसिटी होती है। तो कौन से राज्य में लग रहा है फूड लेग्यूम रिसर्च प्लेटफॉर्म? ये लगाया जाएगा मध्य प्रदेश के अंदर। भारतीय मूल के एक स्कॉटलैंड यार्ड के ऑफिसर हैं, इन्हें outstanding bravery of the year award मिला है। स्कॉटलैंड यार्ड है ब्रिटेन के अंदर, पुलिस का इनका एक वो है केंद्र। तो भारतीय मूल के इन्हें ब्रेवरी के लिए, अपनी बहादुरी के लिए मिला है। क्या नाम है इनका? इनका नाम है शान पानेसर। और जो यूके की प्राइम मिनिस्टर कौन है? Theresa May. Q and A, ये किताब है क्यू एंड ए, ये एक भारत के डिप्लोमेट ने लिखी थी और अब ये भारत के हाई कमिश्नर उच्च आयुक्त बन गए कनाडा में। क्या नाम है इनका? इनका नाम है विकास स्वरूप। आपको याद है पिक्चर स्लम डॉग मिलियनेयर, वो इसी किताब के ऊपर बनी है, Q and A. India seed Congress कहां पे हुआ? जो कॉल, इसका थीम क्या था? कोलकाता के अंदर हुआ था इंडिया सीड कांग्रेस, लेकिन इसका थीम क्या था? इस बार इसका थीम था seed of joy, seed of joy. Kerala की जो सरकार है ये एयरपोर्ट बना रही है, कौन से मंदिर में बना रही है? कौन से मंदिर में यहाँ सबसे ज्यादा श्रद्धालु इस मंदिर में जाते हैं? इसका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है, इसका नाम है शबरीमाला। साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने दुनिया का सबसे ताकतवर मटेरियल बना दिया है, इसका नाम है ग्राफीन। ग्राफीन इन्होंने किससे बनाया है? कौन सी फसल है जिससे बनाया है? Kidney bean, jack bean, soybean या राइस बीन? ये इन्होंने बनाया है सोयाबीन से। नागपुर के पूर्व सांसद, इनका नाम है जम्बूवंत राव धोते, इनको हम विदर्भ का शेर भी बोलते थे, इनका निधन हो गया। इन्होंने कौन सी पार्टी शुरू करी थी? उस पार्टी का नाम बताओ जो इन्होंने शुरू करी थी। पार्टी का नाम है विदर्भ जनता कांग्रेस। भारतीय नेवी ने एक ऐसी, एक ऐसी नाव, काफी ताकतवर नाव है ये, लेकिन इसका संचालन महिलाएं करेंगी, यानी सिर्फ महिलाएं इसको देखेंगी। 30 महिलाएं हैं इस पे जो ऑफिसर हैं जो इसको वो करेंगी, पूरा नेविगेट वगैरह करेंगी। इस नाव का नाम क्या है? इस नाव का नाम आपको बताना है। इसका नाम है आ, इसका तारिणी। I N S Mandovi पे ये फंक्शन हुआ था जहां पे ये ऑल वुमेन क्रू इंडक्ट किया गया था, तो नाम है तारिणी इस नाव का।
गूगल ने अनाउंस करा है एक प्रोजेक्ट। गूगल क्या करेगा बेसिकली, बहुत बड़े बड़े गुब्बारे हमारे स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर छोड़ेगा और ये हीलियम से ये उड़ेंगे गुब्बारे और इनके अंदर कुछ ऐसे चिप वगैरह लगे होंगे जिससे इंटरनेट सर्विस गांव-गांव में जाएगी। तो ये इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? इस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट लून। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई हैं। हेमा मालिनी के जीवन पे किताब लिखी गई, इसका नाम है Hema Malini beyond the dream girl. तो इस किताब को लिखा किसने है? इस किताब के लेखक कौन है? राम कमल मुखर्जी। बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन है। मराठी एक बहुत फेमस जर्नलिस्ट थे, पत्रकार, जो लोकमत, नागपुर पत्रिका, जनवाद और गवकरी जैसे पब्लिकेशंस के एडिटर रह चुके हैं, बहुत ही वरिष्ठ। अभी ये इनका निधन हो गया। इनका नाम क्या था? इनका नाम है युधिष्ठिर जोशी। एक और एक्सपायर हुए थे दिलीप पटगांवकर, वो भी महाराष्ट्र के ही थे। दिलीप पटगांवकर वो भी मशहूर जर्नलिस्ट थे। पहला फॉरेन एयरलाइन कौन सा है जो श्रीनगर एयरपोर्ट पे अपनी फ्लाइट उड़ाएगा? ये पहला फॉरेन का एयरलाइन बना है, इसका नाम है एयर एशिया। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिन्होंने एक पब्लिक हेल्थ सिस्टम इनिशिएटिव लिया है जिसका नाम है आर्द्राम, जो हेल्थ सर्विसेज हैं उसको ठीक करने के लिए ये किया केरल की सरकार ने। पी सदाशिवम है यहाँ के गवर्नर। भारत के चीफ जस्टिस कौन है जो अभी अभी एक्सपायर हो गए? ये उनतालीसवें चीफ जस्टिस थे, इनका नाम है अल्तमास कबीर। लेकिन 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 आप ये कंफ्यूज मत होइए, पी एन भगवती भी चीफ जस्टिस थे और अभी एक्सपायर हुए हैं वो भी, तो दोनों में कंफ्यूजन कैसे दूर करें? उनतालीसवां पूछा है तो आंसर होगा अल्तमास कबीर और सत्रहवां पूछा है तो आंसर होगा पी एन भगवती। भारत की वो कौन सी फिल्म है जिसे बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला फॉरम सेगमेंट के अंदर? ये राजकुमार राव हैं जो इस फिल्म में जिन्होंने एक्टिंग करी है फॉरम सेक्शन के अंदर। बर्लिन फिल्म फेस्टिवल, जर्मनी का फिल्म फेस्टिवल होता है ये। इस फिल्म का नाम है न्यूटन। हॉलैंड के मशहूर author, artist, graphic designer, James Bond की फिल्मों में भी ये ड्राइंग वगैरह बनाते थे। इन्होंने एक, इनका निधन हो गया, इनका नाम है डिक ब्रूना। और अब ये बताइए, इन्होंने एक कार्टून बनाया था, उस कार्टून का क्या नाम है? उस कार्टून का नाम है मिफी रैबिट, मिफी खरगोश। यहाँ पे फोटो भी देख सकते हैं आप। भारत के पहले खिलाड़ी कौन बने जिन्होंने 100 करोड़ रुपए की डील करी है एक कंपनी के साथ? ये कंपनी ये है, यानी कि प्यूमा। प्यूमा कहाँ की कंपनी है? जर्मनी की कंपनी है। ये खिलाड़ी है विराट कोहली। इनमें से कौन सा राज्य अपना राज्यिक दिवस यानी जिसे बोलते हैं स्टेटहुड डे मनाता है? इस दिन ये बने थे बेसिकली दोनों, तो कौन से हैं ये? 20 फरवरी को कौन मनाता है अपना? अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा या मिजोरम? सो आंसर है त्रिपुरा नहीं, त्रिपुरा नहीं, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। सो 1 एंड 3 आंसर है इसका। जो त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय हैं ये मनाते हैं 21 जनवरी को हर साल स्टेटहुड डे। इनमें से कौन सा देश है जो जिसने सबसे ज्यादा हथियार खरीदे इन 5 सालों में, 2012 से 2016 सबसे ज्यादा हथियार दुनिया में खरीदे? और ये दिया रिसर्च रिपोर्ट दिया Stockholm International Peace Research Institute SIPRI ने। Stockholm International Peace Research Institute ये खरीदे इंडिया ने। तीर्थ दर्शन स्कीम कौन से राज्य ने स्टार्ट करी है? बूढ़े लोगों के लिए, सीनियर सिटीजन के लिए जिनकी एज 60 से ज्यादा है, तीर्थ दर्शन स्कीम स्टार्ट करी है हरियाणा ने। और कई स्कीम है, आप याद रखिए, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए। जरूरी नहीं है टूरिज्म मंत्रालय ने शुरू करी है। एक तो है हृदय, एक है प्रसाद, एक है स्वदेश दर्शन, तो ये सब स्कीम्स हैं। हमारे मिनिस्टर कौन है टूरिज्म के लिए? डॉक्टर महेश शर्मा। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने कंप्लीट बैन लगा दिया अल्कोहल कंजम्पशन पे ऑफिशियल्स के, यानी जो अफसर हैं, सरकारी अधिकारी हैं, वो शराब नहीं पियेंगे। ये करा, ये पहला, ऐसा करने वाला पहला राज्य बना बिहार, ये राज्य है। मशहूर बॉलीवुड स्टार कौन है जो एक नया शो करेंगे स्टार टीवी पे जिसका नाम है नई सोच? ये टेड टॉक्स का भारतीय वर्जन है, तो ये करेंगे शाहरुख खान। नई सोच ये शुरू होने वाला है। National security adviser, national security मुख्य सुरक्षा सलाहकार किसे बनाया डोनाल्ड ट्रंप ने? ये बनाया जनरल मैकमास्टर को। सो आंसर है जनरल मैकमास्टर। निक्की हेले कौन है? निक्की हेले साउथ कैरोलिना की गवर्नर थी, अब ये अमेरिका की एम्बेसडर है यूएन में। माइकल फ्लिन पहले थे, इनका रेजिग्नेशन मांग लिया था। रेक्स टिलरसन है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। एक रिसोर्स किट और मोबाइल ऐप लॉन्च करी है हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री ने, जो एडोलसेंट हैं उनको सही राह दिखाएगी, क्योंकि इस उम्र में कई सारे साइकोलॉजिकल चेंजेस होते हैं। इस ऐप का नाम क्या रखा है? इस ऐप का नाम, इस किट का नाम रखा है साथिया। और ये मिनिस्टर है हमारे, जो हेल्थ मिनिस्टर वो है जेपी नड्डा। हमारा जो डीटी है, department of electronics and IT मंत्रालय, इसके मंत्री रविशंकर प्रसाद है। इन्होंने एक सिक्योरिटी सोल्यूशन बनाया है जो आपके लैपटॉप से मालवेयर, बोटनेट ये क्लीनिंग करेगा, यानी वायरस वगैरह खत्म कर देगा। इसका नाम क्या रखा है? इस सिस्टम का नाम क्या है? इस सिस्टम का नाम है, यहाँ लिखा भी हुआ है देखिए, साइबर स्वच्छता केंद्र। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के जीवन पे एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है द पीपल्स महाराजा। इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है खुशवंत सिंह ने। ये वो वाले खुशवंत सिंह नहीं है ट्रेन टू पाकिस्तान वाले, ये ये वाले खुशवंत सिंह है जिनकी फोटो आप देख रहे हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है, airport authority of India Ashwani Lohani आप जानते होंगे, और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने आईएटीए के साथ मिलके एक end to end e billing solution बनाई, इलेक्ट्रॉनिक बिलिंग सोल्यूशन। और आपको ये बताना है इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है sky rev three sixty. This is very important question. अभी तीसरा अध्याय नेशनल बायोडाइवर्सिटी कांग्रेस का, इसका थीम था मेन स्ट्रीम बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी क्या होती है? जैविक विविधता, कई तरह के प्लांट, कई तरह के जंतु, जानवर वगैरह सबको मिला के बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं। तो ये कहाँ पे हुआ? ये हुआ केरल के अंदर। तेहरवा नाट्यांजलि फेस्टिवल कहाँ हुआ? डांस का फेस्टिवल है ये, नाट्यांजलि फेस्टिवल, ये हुआ तमिलनाडु के अंदर। इनमें से कौन सा देश है जहां पे कंबाइंड वर्ल्ड कप होगा शूटिंग के लिए, और इसमें जो अच्छा करेगा वो ओलंपिक्स टोक्यो में जो होंगे 2020 में उसके लिए क्वालिफाई कर जाएगा, ये होगा इंडिया के अंदर। कौन से क्रिकेट खिलाड़ी हैं जो सिर्फ दूसरे क्रिकेट खिलाड़ी बने जिन्होंने 1000 मैचेस खेले, एशिया के दूसरे और दुनिया के सोलहवें? तो इनका फोटो देख रहे हैं आप, कुमार संगकारा। और पहले कौन थे एशिया के? इन्हीं के टीममेट महेला जयवर्धने। कौन से देश ने यह ऑपरेशन शुरू करा है? राद उल फसाद, यानी कि हम टेररिस्ट को खत्म कर देंगे उसके लिए। इन्होंने एक ऑपरेशन पिछले 2 साल पहले भी करा था, ज़रब अज़ब, तो ये किया है पाकिस्तान ने।
इनमें से कौन सा राज्य है जो भारत में दूसरा सबसे ज्यादा क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर बन गया है? सबसे ज्यादा दूसरे नंबर पे क्रूड ऑयल यहाँ पे होता है। पहले पे तो बॉम्बे हाई है महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पे राजस्थान। राजस्थान के गवर्नर कल्याण सिंह ने ये सूचना दी थी। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर काम करती है, उसे, उसने दुनिया का सबसे बड़ा एक प्रोग्राम चलाया क्वालिटी ऑफ ड्रग्स को टेस्ट करने के लिए, यानी जो दवाइयां हैं उनकी जांच के लिए। ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने कराया? ये हेल्थ मिनिस्ट्री के अंडर आती है। इसका नाम है national institute of biological NIB। दुनिया का पहला इंटरनेशनल जिप लाइन ये दो देशों को आपस में जोड़ेगा। तो ये बड़ी खूबसूरत है, यहाँ पे आप ये, ये होती है जिप लाइन, आप इस पे ट्रैवल कर सकते हैं इससे। ये टूरिज्म को बढ़ावा देने का एक तरीका है। कौन से दो देशों के बीच में है ये? ये इतनी लंबी है, दो हज़ार तीन सौ बासठ फुट लंबी है। ये है पुर्तगाल और स्पेन के बीच में, पोर्चुगल एंड स्पेन। स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया था? स्वच्छ भारत अभियान में शिल्पा शेट्टी, अनुष्का शर्मा और खुद प्रधानमंत्री मोदी भी थे, अमिताभ बच्चन भी थे। कई हैं तो वो ऑप्शन देख के उसी हिसाब से मार्क करना। सत्रह हजार करोड़ रुपए की हम मिसाइल कौन से देश से खरीदेंगे? Medium range surface to air defence missile M R S A M. ये आसान सवाल है। हम एग्रीकल्चर में भी इस देश के साथ कोऑपरेट करेंगे। ये देश है इसराइल। और एक किताब लिखी गई जिसका नाम है judicial reforms recent global trends. इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है दलवीर भंडारी ने। ये नाम सुना हुआ लगता है आपको? Yes, international court of justice जो नेदरलैंड के हैग शहर में है, यहाँ पे ये भारत की तरफ से जज रीनॉमिनेट किए गए हैं, Dalveer Bhandari. Central excise day ने अपना चौहत्तरवां एनिवर्सरी सेंट्रल एक्साइज और सॉल्ट एक्ट का मनाया। इस दिन आ, हम मनाते हैं सेंट्रल एक्साइज डे, सीबीईसी इसे मनाता है। तो कौन से, कौन से दिन ये मनाया गया, कौन सा दिन था जब चौहत्तर साल पूरे हुए central excise and salt act 1944 को? ये दिन है 24 फरवरी। 800 किलोमीटर लंबा, वैसे तो ये पूरा प्रोजेक्ट है कलकत्ता से लेके और नीचे तक, यहाँ तक पूरा चेन्नई तक ये कॉरिडोर बनेगा, east corridor, east coast corridor. लेकिन इसका जो विशाखापट्टनम चेन्नई वाला जो पार्ट है वो बनेगा, उसके लिए 375 मिलियन डॉलर का जो लोन है वो किसने दिया है? ये लोन हमें दिया है एशियन डेवलपमेंट bank ने। एशियन डेवलपमेंट bank में हमारा फोर्थ नंबर पे सबसे ज़्यादा स्टेक है, मनीला में इसका हेडक्वार्टर है और ताकेहिको नाकाओ इसके प्रेसिडेंट है। बाईसवां राज्य कौन सा बना जिसने उदय स्कीम को स्टार्ट करा? तो ये कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे, पहला, दूसरा, तीसरा, लेकिन मेरे हिसाब से या तो पहला, पहला पूछेंगे या अभी लेटेस्ट पूछेंगे, या ये पूछ सकते हैं उदय स्कीम को कौन से राज्यों ने ज्वाइन नहीं किया। तो सब बता देता हूं, बाईसवां सिक्किम था। सिक्किम भारत का ये पहला राज्य भी था जो ऑर्गेनिक स्टेट था भारत का पहला, और पहला राज्य सिक्किम ये भी था जहां पे ओपन डिफिकेशन फ्री यानी खुले में शौचमुक्त भी सिक्किम हुआ था पहले। तो सिक्किम के नाम काफी सारे ये अचीवमेंट कह सकते हैं आप। और लेटेस्ट ये सत्ताईसवां राज्य बना है मिजोरम, जिसने उदय स्कीम को ज्वाइन करा है। और तीन राज्य हैं जिन्होंने अभी तक नहीं करा है, एक नागालैंड, एक उड़ीसा और एक पश्चिम बंगाल। इन्होंने उदय स्कीम को अब तक ज्वाइन नहीं करा है। पहला झारखंड था।
इनमें से कौन सी मोबाइल कंपनी है जिन्होंने टेलीनॉर को खरीद लिया है, उसका इंडिया बिजनेस खरीद लिया है? टेलीनॉर में नॉर मतलब होता है नॉर्वे, नॉर्वे की कंपनी है ये। इसके भी काफी यूजर हैं भारत के अंदर, पांच छह स्टेट्स में ये ऑपरेट करती है। इसको खरीद लिया एयरटेल ने। सो आंसर है एयरटेल। केनेथ एरो, इन्हें नोबेल प्राइज जीता था और इनका निधन हो गया। अब आप ये बताइए कि केनेथ एरो ने जो नोबेल प्राइज जीता था वो किस में जीता था? इन्होंने इकोनॉमिक्स में जीता था, और बस इतना याद रखिए, इकोनॉमिक्स में जीता था। इनमें से कौन सा स्टेट है जो जिस जो पहला स्टेट बना जो एक रजिस्ट्री बनाएगा सेक्स ऑफेंडर्स की, जो यौन उत्पीड़न के जो क्रिमिनल्स हैं उनकी एक एक रजिस्ट्री बनाएगा, डिजिटल रजिस्ट्री बनाएगा, ये बनाएगा केरल। पहली अंत्योदय ट्रेन चलाई गई। अंत्योदय ट्रेन क्या है? अंत्योदय में कोई रिजर्व वो नहीं होती, रिजर्वेशन वगैरह नहीं होती, आप जाइए ट्रेन लीजिए, जनरल कोचेज होते हैं और ट्रैवल करिए। गरीब लोगों को दिमाग में रख के बनाई गई है अंत्योदय एक्सप्रेस। पहली अंत्योदय एक्सप्रेस कहां से कहां तक चली? पहली अंत्योदय एक्सप्रेस हावड़ा से एर्नाकुलम। अब ये बताइए स्कॉटलैंड यार्ड जिसकी मैं बात कर रहा था, ये पुलिस केंद्र है ब्रिटेन का एक, इसकी इतिहास में 188 साल का इतिहास है इसका, पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है स्कॉटलैंड यार्ड की? ये पहले वाले क्वेश्चन जरूर आते हैं exam में। इनका नाम है क्रेसिडा डिक। एक रिकॉर्ड ब्रेक हुआ, एक साथ लगभग तीन लाख अस्सी हजार जो कछुए होते हैं, ऑलिव रिडली टर्टल जिन्हें बोलते हैं, वो एक साथ अंडे दिए उन्होंने। कहाँ पे दिए? ये बीच है बहुत ही फेमस गहिर मठ बीच। गहिर मठ बीच कहाँ पे है ये? उड़ीसा में है ये। उड़ीसा में कोई फेमस जगह बता सकते हो? मतलब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और उसकी बात कर रहा हूं मैं। एक तो सिंपलीपाल है और एक है भीतरकनिका। इसके अलावा छिलका लेक है यहाँ पे, वहाँ भी एक सेंचुरी है वैसे। छिलका लेक जो भारत का सबसे बड़ा कोस्टल लेक है, जो सॉल्ट वाटर लेक है, वो भी छिलका लेक उड़ीसा के अंदर है। तो बस इतना ही याद रखिए। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने एक एग्रीमेंट माइक्रोसॉफ्ट के साथ करा है? ये माइक्रोसॉफ्ट का एज्योर प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं, ये कर रहा है Andhra Pradesh. This is a very important question. 112 feet लंबा भगवान शिव का आदि योगी स्टैचू ये महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में लॉन्च हुआ। कहाँ पे हुआ ये? यहाँ पे जो ईशा फाउंडेशन के जग्गी वासुदेव जो हैं गुरुजी, वो भी थे और प्रधानमंत्री मोदी भी थे। तमिलनाडु में वो था, कोयम्बटूर में। हाई कोर्ट इनमें से कौन से राज्य का है जिसने इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट गेटवे एक शुरू करा और ये स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर स्टार्ट करा? ऑनलाइन पेमेंट जिसे कोर्ट फीस की आप कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली कर सकते हैं, ये करा गोवा हाई कोर्ट ने। सो आंसर है गोवा। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड किसे दिया? Male player of the year, ये मिला बेल्जियम के जॉन जॉन डोमन को। कौन सा ऐसा भारत का हिल स्टेशन है जहां पे साइकिल चलाने के लिए एक रास्ता तैयार किया गया? ये भारत का पहला हिल स्टेशन है जहां पे बाईसाइकिल पाथ इनॉग्रेट हुआ है। ये है पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग। कौन से मुख्यमंत्री ने ये मेडिकल प्रोजेक्ट शुरू करा है जिसका नाम है राहत? राहत राहत बेसिकली ये है कि जो हार्ट अटैक वगैरह से लोग मर जाते हैं, गरीब लोग, तो उनके उन पे उनको कुछ मुआवजा दिया जाएगा, उन, उनके हार्ट अटैक कम करने के लिए सरकार पूरा प्रयास करेगी। ये करा है राजस्थान की सरकार ने, वसुंधरा राजे ने लॉन्च। फॉर्फियस, फॉर्फियस क्या है? देखिए, अगर आप टेबल टेनिस के शौकीन हैं तो आप रोबोट के साथ आप खेल सकते हैं। ये रोबोट है और ये काफ़ी ताकतवर रोबोट है, तो ये आप ट्रेन, ट्रेन भी करेगा आपको, आपको खेलना है आप खेल भी सकते हैं। और ये पहला रोबोट है दुनिया का जो टेबल टेनिस ट्यूटर है एक तरह का ये। तो अब रोबोट ट्रेनिंग देंगे टेबल टेनिस की। ये कौन से देश ने बनाया है? ये बनाया है जापान ने। ये बताइए हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के नए स्पोक्समैन कौन है? तो पहले कौन थे? विकास स्वरूप। अब विकास स्वरूप कहाँ चले गए? अब विकास स्वरूप चले गए कनाडा के, वो एम्बेसडर बन गए हैं। तो कनाडा के हमारे हाई कमिश्नर कौन है अब? विकास स्वरूप। देखिए इनकी जगह किसने ली? तो नए स्पोक्समैन कौन है? Gopal Baglay. World health organisation की रिपोर्ट है, इसके हिसाब से 2015 में भारत में कितने लोग डिप्रेशन का शिकार हुए थे? डिप्रेशन जिसमें एक तरह का ये मतलब आदमी को कुछ अच्छा नहीं लगता, इसमें डिप्रेस रहता है, खाना पीना कम करता है, खुशी नहीं होती, तो उसको बोलते हैं डिप्रेशन। तो 5 करोड़ लोग थे भारत में जो 2015 में डिप्रेशन का शिकार हुए। कौन सी फिल्म को बेस्ट फिल्म का ऑस्कर अवार्ड मिला? ये आसान सवाल है, मैं बता चुका हूं आपको, ये फिल्म है मूनलाइट। और बेस्ट एक्टर किसे मिला? बाफ्टा में भी नहीं मिला था, कैसे एफ्लेक, और actress Emma Stone for La La Land. इनमें से कौन सा भारत का राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जो नंबर 1 है लेसर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में? लेसर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट ये होती है कि यहाँ बच्चे बहुत कम मरते हैं, तो ये है गोवा, सबसे कम बच्चे यहाँ मरते हैं लेसर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में, ये है नंबर 1। दूसरे में केरला, तीसरे पे पुडुचेरी। जैसे पुडुचेरी में सिर्फ 11 बच्चे मरते हैं जो मोर्टेलिटी रेट के अंदर, जो पैदा होते हैं उनमें हज़ार में से सिर्फ 11। अब ये बताइए कि इनमें से कौन व्यक्ति है जो ब्रांड एम्बेसडर बना है साइट सेवर का? ये ब्लाइंडनेस बचाने के लिए एक एनजीओ है, ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है। इन्होंने वैसे रोजर मोर जो जेम्स बॉन्ड की भूमिका निभाते थे ब्रिटेन के, इनके साथ भी काम किया हुआ है। रोजर मोर तो अब नहीं रहे, ये जेम्स बॉन्ड थे, और इनके साथ इन्होंने ऑक्टोपसी फिल्म में काम किया था। इनका नाम है कबीर बेदी। आईसीएआर के साइंटिस्ट है पीके चक्रवर्ती, इनके हिसाब से भारत में कितनी फसल ऐसी है जिसे कीड़े खा जाते हैं हर साल, पेस्ट खराब कर देते हैं, कितने परसेंट भारत की फसल हर साल कीड़े बर्बाद कर देते हैं? आईसीआर ने कहा है ये 35%। पी शिवशंकर, इनका निधन हो गया, ये कौन से मंत्री का रोल इन्होंने नहीं निभाया था? ये एक्सटर्नल अफेयर मंत्री थे, ये मानव संसाधन विकास मंत्री भी थे और कानून मंत्री भी थे, लेकिन सूचना प्रसारण मंत्री ये नहीं थे। सो आंसर है ministry of information broadcasting. Reserve bank of India ने कमेटी बनाई है, Meena Hemchandra committee, executive director है रिजर्व bank ऑफ इंडिया की। ये किस चीज पे एक्शन लेगी? ये एक्शन लेगी साइबर थ्रेट, साइबर थ्रेट के अगेंस्ट। हरियाणा की सरकार ने एक ऑनलाइन सिस्टम बनाया है जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में लिंग अनुपात को अच्छा करने के लिए। ये ऑनलाइन सिस्टम कौन से डिस्ट्रिक्ट में बनाया है? ये इन्होंने बनाया है पानीपत के अंदर। आपने बैटल ऑफ पानीपत सुनी होगी। इनमें से कौन सा शहर है जो देश का जहां पहला post office passport service centre inaugurate किया गया? देश का पहला post office passport service centre ये इनॉग्रेट किया गया विदिशा में, विदिशा।
National commission for scheduled tribe, जो अनुसूचित जाति हैं उनके लिए चेयरमैन कौन बने हैं? इनका नाम है Nand Kumar Sai. National science day, ये हमारे मशहूर वैज्ञानिक सीवी रमन जी का बर्थडे होता है इस दिन, तो ये हम कब मनाते हैं? नेशनल साइंस डे हम मनाते हैं 28 फरवरी को। ये था भाग एक, इसमें 125 क्वेश्चन से शायद दो तीन ज़्यादा हो गए होंगे। यहीं से आगे गिनती बढ़ाऊंगा अब अगले वीडियो के अंदर, तो चार वीडियो आएंगे जैसा मैंने बताया, और वो चार वीडियो आप कर लेते हैं तो पिछले सात महीनों के बेस्ट क्वेश्चन आप कवर कर लेंगे। तो I hope ये वीडियो आपने एंजॉय किया होगा। देखते रहिए study iq.